हेलो दोस्तों and welcome back to Intra Cognition. और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे narcotics drugs and psychotropic substances act of 1985 के बारे में, यानी NDPS. ठीक है, तो अभी काफ़ी सुर्खियों में भी है, ठीक है, करंट अफेयर से जुड़ा हुआ टॉपिक है। काफ़ी सारे केसेस हुए हैं जो Narcotics Control Bureau ने दर्ज किए हैं, बहुत सारे जो नॉन पर्सनालिटीज़ हैं उनके खिलाफ। तो यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना होती है। ठीक है, तो ये एक टॉपिक है जो Social वर्क से भी जुड़ा हुआ है। ठीक है, यहाँ से ये एक टॉपिक है जो आपके Social वर्क पेपर टू में भी इंक्लूडेड है। जब हम हज़ार्ड्स की बात करते हैं या जब वेलबींग की बात करते हैं तो drugs एक वहाँ पे बैरियर है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें कवर करेंगे, आ, सारे इंटरनेशनल कन्वेंशंस देखेंगे। ठीक है, आर्टिकल कौन से Indian constitution के कौन से आर्टिकल में drugs की बात कही गई है, article 47 को समझेंगे। आ, फिर इंडिया इतना वल्नरेबल क्यों है, इतना drugs कहाँ से आते हैं, क्यों इतनी दिक्कतें आ रही है इंडिया को, है ना, तो वो देखने की कोशिश करेंगे कि ये drugs जो हैं वो किस वजह से इंडिया तक पहुँचते हैं, आ, क्या प्रॉब्लम्स फेस करता है इंडिया, ठीक है, drugs को कंट्रोल करने में। Then उसके बाद हम देखेंगे कि जो जो narcotics drugs है वो कितने प्रकार के हैं, टू टाइप्स ऑफ drugs देखेंगे हम, नेचुरल और सिंथेटिक। और उसके बाद जो narcotics का मीनिंग क्या है और साइकोट्रोपिक का मतलब क्या है। अगर हम एक्ट पढ़ रहे हैं narcotics and psychotropic substance act, तो दोनों वर्ड्स का मीनिंग भी समझने की कोशिश करेंगे। और इस NDPS act के अंदर कौन-कौन सी एजेंसीज आती है, हम लोग अभी Narcotics Control Bureau का काफ़ी नाम सुन रहे हैं, तो उसकी क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, है ना। फिर एक और एजेंसी है जो Central Bureau of Narcotics, उसके क्या रोल्स हैं। Then punishments क्या है, NDPS act जो है तो वो 1985 में आया, उसके बाद तीन बार अमेंडमेंट भी हुआ उसमें, लास्ट अमेंडमेंट 2019 में हुआ। तो अभी जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें क्या पनिशमेंट दिया जा सकता है अगर कोई drugs के साथ पकड़ा जाता है तो, तो वो पनिशमेंट्स भी हम देखेंगे, अगर कितनी क्वांटिटी में drugs मिलता है तो कितना पनिशमेंट है। एट लास्ट हम देखेंगे कि कौन-कौन से इंटरनेशनल कन्वेंशन है जो ड्रग रिलेटेड मैटर्स में आए हैं इंटरनेशनल लेवल पे। तो शुरू करते हैं। article 47 जो है Indian constitution का, उसमें जो है वो drugs की बातें कही गई है। वहाँ पे प्रोविजन है drugs, हम देख लेते हैं उस कॉन्स्टिट्यू आर्टिकल को, article 47 को, वो क्या बोलता है, it is the responsibility of state, और स्टेट मतलब यहाँ पे government, duty of the state to raise the level of nutrition, ठीक है, न्यूट्रिशन का लेवल इंक्रीज करना, and the standard of living, ठीक है, स्टैंड, लिविंग स्टैंडर्ड को बढ़ाना, एंड इम्प्रूव पब्लिक हेल्थ, ठीक है, तो पब्लिक हेल्थ को इम्प्रूव करना इस constitution के आर्टिकल में कहा गया। अब पब्लिक हेल्थ कब इम्प्रूव होगा? जब drugs और इन ये सब चीज़ें नहीं होगी तब पब्लिक जो है वो उनकी प्रॉपर हेल्थ होगी, ठीक है। तो drugs हेल्थ पे इफेक्ट तो डालते ही हम सब जानते हैं। तो the state shall regard the the raising of the level of nutrition, standard of living of its people and improvement of public health as among its primary duties, ठीक है। तो article 47 जो है वो हमारा DPSP में आता है, यानी Directive Principles of State Policy में। तो इसमें डायरेक्ट करता है ये आर्टिकल कि जो स्टैंडर्ड ऑफ पब्लिक हेल्थ है, जो लिविंग स्टैंडर्ड है, है ना, जो पब्लिक हेल्थ में इम्प्रूवमेंट है, वो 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 ड्यूटी है स्टेट की, और ये इसीलिए डायरेक्ट करता है ये आर्टिकल, ठीक है। The state shall endeavour to bring about prohibition, देखिए ये है इंपॉर्टेंट हमारे लिए कि यही एक्ट, ठीक है, article 47 ही जो है वो, वो एंडेवर करता है to bring about prohibition of the consumption, exception for exception for medicinal purpose, ठीक है, consumption of drug except for medicinal purpose. अगर मेडिसिनल पर्पस की बात है तो अलग बात है, लेकिन कंजम्पशन को प्रोहिबिट करना, ठीक है। इसी आर्टिकल के अंदर जो है वो गुजरात एक ड्राई स्टेट बना, इसी आर्टिकल को फॉलो करते हुए बिहार एक ड्राई स्टेट बना जहाँ पे आपको लीगली जो है वो अल्कोहल नहीं मिलता, ठीक है। तो ये आर्टिकल का यूज़ करके कोई भी स्टेट जो है बैन कर सकता है drugs अल्कोहल को भी, ठीक है। तो it it is for prohibition of consumption of alcohol and intoxicating drinks and of drugs which are injurious to health, ठीक है। तो ये आर्टिकल की बात होगी 47 आर्टिकल ऑफ Indian constitution जो Directive principle of state policy में आता है। अब इंडिया इतना वल्नरेबल क्यों है, drugs कहाँ से आ रहे हैं, ठीक है, इंडिया खुद ग्रो कर रहा है या बाहर से कहीं से आ रहे हैं। तो आप देख रहे हैं ये जो मैप आप देख रहे हैं, इंडिया के आसपास में दो चीज़ें हैं, ठीक है। एक जो आप वेस्ट में देख रहे हैं, नॉर्थ वेस्ट में, जो ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान जो कंट्रीज़ है, वहाँ पे Golden Crescent उस जगह को बोलते हैं हम, क्योंकि वहाँ पे ना दो ऐसी जगह है इंडिया के आसपास जहाँ पे मैक्सिमम ओपियम का प्रोडक्शन होता है। ओपियम यानी अफीम, ठीक है, और वहीं से जो पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किया जाता है। अब ओपियम के आ, कुछ यूजेस भी हैं जो मेडिसिनल पर्पस के लिए, तो यहाँ पे ग्रोथ, यहाँ पे जो है वो ग्रोइंग एरियाज है ये ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, जिसे हम Golden Crescent बोलते हैं, यहाँ पे ओपियम उगता है। और एक ये आप देखेंगे कि जो ईस्ट साइड में है, जहाँ पे जो ट्रायंगल बना हुआ है, Golden Triangle, उसको Golden Triangle बोलते हैं, ये है म्यांमार, लाओस, वियतनाम और थाईलैंड की बॉर्डर से जुड़ा हुआ। तो इस एरिया में भी बहुत ओपियम का प्रोडक्शन होता है। और देखिए आप, ये बिल्कुल इंडिया के आसपास है, और जो ट्रांजिट है, जो Golden Triangle से जो जो ओपियम वेस्ट में जाएगा, यूरोपियन कंट्रीज़, अफ्रीका में, तो वो इंडिया से होते हुए जाएगा, ठीक है। तो ट्रांजिट के टाइम पे आ, हो सकता है कि वहाँ ये इसी कारणवश हमारे यहाँ जो drugs पहुँच पाते हैं ट्रांजिशन के टाइम, और इंडिया में भी कई सारी जगह पे ओपियम की जो प्रोडक्शन है वो होती है, ठीक है। तो अब आप समझ गए कि क्यों इंडिया में ये दिक्कतें हैं, क्योंकि इंडिया एक बहुत ऐसी लोकेशन पे है जहाँ के आसपास में, आसपास के देशों में बहुत ओपियम प्रोडक्शन होता है। अब मैंने बात की Golden Crescent की, तो आपको याद रखना है कि Golden Crescent में तीन कंट्रीज है, अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान के जो, जो कंट्रीज है वो Golden Crescent है, ठीक है। वहाँ पे खूब ओपियम का प्रोडक्शन होता है। एंड Golden Triangle ये है बॉर्डर्स पे, ट्रायंगल की तरह शेप में है, यहाँ पे थाईलैंड, लाओस और म्यांमार वाले जो देश हैं, अब म्यांमार जो देश है वो उनकी बॉर्डर से मिलके ये Golden Triangle बनता है, ठीक है। तो these two areas make India vulnerable to drug abuse, ठीक है, वल्नरेबल हो जाता है इंडिया drug abuse के लिए, particularly, particularly in poppy growing areas. Poppy growing यानी अफीम जहाँ पे ग्रो होती है, तो इंडिया में काफ़ी सारी जगह पे अफीम ग्रो होती है, एमपी में भी आप देख सकते हैं कई सारी जगह पे, मध्य प्रदेश में। Then along the transit routes, जो ट्रांजिट रूट्स है इनका जो ट्रांसपोर्टेशन होता है दुनिया में, तो वो इंडिया के थ्रू होता है, इसीलिए हम लोग वल्नरेबल हो जाते हैं drug abuse के, ठीक है। तो drug abuse, अब, अब, अब एक और चीज़ है, ठीक है, ड्रग, drug abuse बढ़ क्यों रहा है इतना, अ, क्यों छोटी-छोटी एज में लोग जो हैं वो drugs लेने लगे हैं, अल्कोहल लेने लगे हैं, उसका एक रीज़न जो समझ में आ रहा है वो ये है कि जो ट्रेडिशनल टाइप है, जो, अ, जो पुराने, जो जब हम जॉइंट फैमिली में रहते थे, है ना, अब हम न्यूक्लियर फैमिली में आ गए, तो एक टाइप था, एक फैमिली थी हमारे साथ में, लोग होते थे हमारे इमोशंस, हमारी फीलिंग्स शेयर करने के लिए, बातें शेयर करने के लिए। लेकिन अब लोग जो हैं वो इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद अकेले रहने लगे, दूर काम करने जाने लगे, तो एक न्यूक्लियर फैमिली में आने लगे, है ना। कई लोग जो हैं वो अकेले रहते हैं, तो वो drugs का सहारा लेते हैं, अल्कोहल का सहारा ले लेते हैं। इसीलिए जो, जो, अ, जो हमारा जो एक, अ, सोशल टाइप था वो टूट रहा है, वो लूज़ हो रहा है ना, तो कंट्रोल भी कम हो रहा है। फैमिली होती तो फैमिली में आप drugs लेके घर नहीं जा सकते थे, है ना, अल्कोहल पी के घर नहीं जा पाएंगे, तो एक कंट्रोल था फैमिली का, वो धीरे धीरे कम हो रहा है, इंडिपेंडेंस मिल रही है, इसीलिए जो है वो ज़्यादा हम लोग वल्नरेबल हो रहे हैं drug abuse के या, अ, सब्सटेंस अब्यूज़ के, ठीक है। और इसके अलावा एक चीज़ और देखी जा रही है कि जो सोशल टैबूज थे जो रिलेटेड हैं अल्कोहल से या, अ, जो, अ, लाइक अल्कोहल से रिलेटेड तो ऑफकोर्स कम हो गए हैं कि अब जो है अल्कोहल को एक टाबू नहीं माना जाता, गलत चीज़ नहीं मानते हैं कई लोग कि ठीक है it is common, सब लेते हैं, ऐसी बातें होगी। तो इसलिए लोग जो हैं वो ज़्यादा अल्कोहल और, अ, अ, जो ये नशा है इस तरह की चीज़ें करने लगे हैं, ठीक है। अब जो narcotics drugs है वो दो तरह के होते हैं, एक नेचुरल और एक सिंथेटिक, ठीक है। तो नेचुरल में आप क्या आएंगे कि जो प्लांट से बनते हैं, प्लांट्स में आप, अ, ओपियम, अफीम से ऑफकोर्स, अ, वो एक रॉ मटेरियल है जो, और उसके अलावा, अ, मैरिजुआना या, यानी जो गांजा है, ये सब चीज़ें भी हो सकती है। वहाँ से जो बन रहे हैं वो कैनबीस प्लांट जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, अ, है ना, तो उससे भी कई सारे drugs बनते हैं, तो वो नेचुरल है, ठीक है, वो नेचुरली हमको अवेलेबल है, वहाँ से हम लोग कुछ बना दे रहे हैं अलग-अलग फॉर्म में, उसके बीज से, उसके रूट से, उसके पत्तों से कुछ बना दे रहे हैं, तो वो अलग-अलग टाइप्स के drugs है, वो नेचुरल हुए। इसमें एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, मॉर्फिन एंड कोडीन जो है वो, अ, ओपियम से बनते हैं, तो वो नेचुरल drugs हुए। उसके बाद सिंथेटिक drugs आते हैं जो प्लांट से नहीं बनते, ठीक है, उसमें प्लांट रॉ मटेरियल नहीं होता, वो सिंथेटिक, अ, एक प्रोसेस से बनते हैं, तो ये सिंथेटिक हुए। Then narcotics का मतलब क्या होता है, narcotics का मीनिंग क्या है? तो narcotics मतलब जो सब्सटेंस जो आपको स्लीप, जो आपको नींद दिला दे, कॉज स्लीप, है ना। तो इसमें मेनली कैनबीस प्लांट, जो गांजा है, कोका लीव्स है, ओपियम है, ये सारी चीज़, मॉर्फिन और कोडीन, ये सारी चीज़ें जो है वो narcotics में आती हैं। और जो Psychotropic Substances है वो क्या करते हैं, आपका माइंड अल्टर कर देते हैं, ठीक है। तो it, it cause the alteration of the functioning of mind, दिमाग की जो फंक्शनिंग है उसको चेंज करते हैं Psychotropic Substances, ठीक है। तो ये था। Then जो NDPS Act है, ना, जो, अ, narcotics drugs and psychotropic substance act जो है उसके अंदर दो agencies है, ठीक है। उसकी जो, अ, provision है उसको एनफोर्स करने के लिए दो agencies बनाई गई। एक है Central Bureau of Narcotics, और ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? It is responsible for overall supervision of cultivation of opium under NDPS Act, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि इंडिया में कई जगह पे होता है कल्टीवेशन, तो उसका सुपरविजन करने के लिए, ठीक है, इतनी कितनी क्वांटिटी में हो रहा है, उसका ट्रांसपोर्टेशन देखना है ना, इलीगल कहीं पे तो नहीं हो रहा है, तो वो सारी चीज़ें देखने के लिए Central Bureau of Narcotics है, कल्टीवेशन को चेक करने के लिए, ठीक है। Then Narcotics Control Bureau है, it is responsible for enforcement of provisions under NDPS Act. तो इस एजेंसी का आप नाम काफ़ी बार सुने होंगे, NCB, Narcotics Control Bureau। यही जो है इन्वेस्टिगेशन करता है, यही जो है वो लोगों को पकड़ता है अगर वो drugs के साथ पकड़े जाते हैं, तो ये रिस्पॉन्सिबल है, अ, इन्वेस्टिगेशन के लिए भी और एनफोर्स करने के लिए जो, अ, उसके provision है NDPS Act के, उसको एनफोर्स करने के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो, अ, सारे जो बॉलीवुड, अ, के लोग हैं वो, अ, NCB की कस्टडी में होते हैं, आपने देखा है, सुना है, अ, करंट अफेयर्स में भी अब चल रहा है ये टॉपिक। तो पनिशमेंट्स कौन-कौन सी होती है, अगर NDPS Act में जो पनिशमेंट के provision है उसकी बात कर लेते हैं, तो अगर स्मॉल क्वांटिटी में, ठीक है, अब ये क्वांटिटी की मैं बात थोड़ा मैं बता देता हूँ, उसके बात करूँगा कि क्वांटिटी कैसे, स्मॉल मतलब क्या, ठीक है, और कमर्शियल मतलब क्या। तो स्मॉल क्वांटिटी में अगर है drugs तो जो, अ, पनिशमेंट है वो एक साल की है या टेन थाउजेंड रुपीज़ फाइन, ठीक है। Then अगर स्मॉल टू कमर्शियल क्वांटिटी के बीच में है, अप टू स्मॉल क्वांटिटी में एक साल और दस हज़ार, स्मॉल से कमर्शियल क्वांटिटी के बीच में अगर आपके पास drugs पकड़े गए किसी इंसान के पास, तो उसको दस साल की सज़ा और एक लाख तक का फ़ाइन हो सकता है। Then अगर कमर्शियल है या कमर्शियल से ज़्यादा है क्वांटिटी में, तो फिर टेन और ट्वेंटी, टेन से ट्वेंटी ईयर्स के बीच में उसको सज़ा होगी और टू लाख रुपीज़ फ़ाइन है, ठीक है, गॉट it. तो ये सज़ा है। अब क्वांटिटी जो है, देखिए, अब ये जो अलग-अलग drugs के लिए स्मॉल क्वांटिटी अलग-अलग होगी, कोकेन के लिए शायद कम है, चरस के लिए अलग है, गांजा के लिए अलग है, है ना, तो अलग-अलग के लिए, हीरोइन के लिए कुछ और क्वांटिटी, तो अलग-अलग के लिए डिसाइडेड है, वो इस एक्ट के अंदर डिसाइड किया हुआ है कि कितनी एक्ट, कितनी क्वांटिटी की, कौन सी ड्रग की कितनी क्वांटिटी को हम स्मॉल क्वांटिटी में लेंगे और कितनी क्वांटिटी को कमर्शियल में लेंगे, और उसी के हिसाब से फिर कौन सा ड्रग किसी इंसान के पास से मिल रहा है, कितनी क्वांटिटी में मिल रहा है, उस हिसाब से जो है वो, अ, सज़ा मिलती है, पनिशमेंट मिलती है, ठीक है। तो अभी हम देख रहे हैं कि जो रिसेंट केस है आर्यन खान का, तो उसके पास कुछ क्वांटिटी में कोई, अ, पर्टिकुलर, अ, टाइप ऑफ ड्रग मिला है, तो उसके अकॉर्डिंग जो NDPS Act के अंदर provision है उसके अकॉर्डिंग उस पर, उसके ऊपर, अ, केस चलेगा, ठीक है। Then NDPS Act is amended, दो तीन बार अमेंड हुआ, एक तो 1988 में, 2001, then 2019 में भी इसका अमेंडमेंट हुआ रिसेंटली।
ओके, देन जो है, सॉरी 2019 नहीं 2014 अमेंडमेंट है लास्ट, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक है, 2019 नहीं 2014 में अमेंडमेंट हुआ है। देन इंटरनेशनल कन्वेंशंस कौन-कौन से हैं जिनके थ्रू हमने ये NDPS Act बनाया, जिनको इनकॉर्पोरेट करके, तो तीन कन्वेंशन से, एक सिंगल कन्वेंशन से और narcotics drugs ये 1961 में ही आ गया था, है ना, ठीक है। Then convention of psychotropic substances ये 1971 में आया। Then UN convention against illicit traffic in narcotics drugs and psychotropic substances ये 1988 में आया, ठीक है। तो ये तीन इंटरनेशनल कन्वेंशन से ही आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी एग्जाम के लिए। And this was all about this NDPS Act and उसके अलावा जो चीज़ें मैंने बताई ये भी इंपॉर्टेंट है, फैक्ट्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको मज़ा आया होगा, आपने कुछ समझा होगा। Uh, if you like the video then please subscribe the channel and, uh, all the best for your exams. Thank you.